आज का अपना टॉपिक है open cast mine. Open cast mine में बेंच से सुरक्षा के लिए क्या क्या सावधानियाँ लेनी चाहिए, मतलब opencast mine में बेंच बनाते समय क्या क्या सावधानियाँ लेनी चाहिए। तो जो ग्रेडियंट होगा वो not more than 45 degree, मतलब ग्रेडियंट अपना 45 डिग्री से अधिक नहीं लेना है। फ्रॉम हॉरिजॉन्टल opencast, मतलब हॉरिजॉन्टल में जो ग्रेडियंट लेना है वो 45 डिग्री से ज़्यादा नहीं लेना है। जैसे ये है तो ये जो है हॉरिजॉन्टल का ये एंगल ये 45, 45 डिग्री से ज़्यादा नहीं लेना है, ठीक है, opencast mine में, ठीक। पहला एमसीक्यू। दूसरा, bench height not more than 1.5 metre, bench की हाइट 1.5 मीटर ज़्यादा नहीं होगी। कब? जब, जब मलबा ढीला हो, ठीक है, मतलब बहुत जल्दी भुरभुरा या गिर जाने वाला हो मलबा, तो तब वहाँ पे बेंच की हाइट कितनी लेनी है, 1.5 मीटर, ठीक है। और बेंच की हाइट से उसकी चौड़ाई उतनी ही चौड़ाई रहेगी, ठीक है, जितनी बेंच की ऊंचाई लेना है चौड़ाई भी उतनी लेना है, ठीक है, उससे कम नहीं लेना है, जितनी बेंच की ऊंचाई उतनी बेंच की चौड़ाई। बेंच की हाइट 3 मीटर से अधिक नहीं होगी जब कोल के केस में, जब कोल में बेंच बनाएँगे तो उसमें बेंच की हाइट कितनी होगी, तो उसमें बेंच की हाइट होगी 3 मीटर। ब्लास्टिंग के 3 मीटर के अंदर कोई ढीला मटेरियल पेड़ पौधा नहीं रहेगा। तो पूछे ब्लास्टिंग कितने मीटर के अंदर कोई ढीला मटेरियल पेड़ पौधा नहीं रहेगा, क्योंकि वो गिरने की संभावना है, तो 3 मीटर के अंदर कोई पेड़ पौधा नहीं रहेगा। हार्ड रॉक में अगर बेंच बनाएँगे तो उसकी हाइट 6 मीटर से अधिक नहीं होगी, not more than 6 metre. ढीले मलबे में बनाएँगे तो बेंच की हाइट 1.5 मीटर से ज़्यादा नहीं होगी। कोल में बनाएँगे तो 3 मीटर, ठीक, और हार्ड रॉक में बनाएँगे तो 6 मीटर। ब्लास्टिंग के ती-, कितने मीटर के अंदर कोई ढीला मटेरियल पेड़ पौधा नहीं रखना है, तो ब्लास्टिंग के 3 मीटर के अंदर कोई ढीला मटेरियल या पोड़, पेड़ पौधा नहीं रखना है, ठीक, ये हो गया। और ग्रेडियंट कितना रखना है हॉरिजॉन्टल का, तो 45 डिग्री से ज़्यादा नहीं रखना है, ठीक। अब मैकेनाइज opencast mine में क्या कंडीशन है, ठीक है, जहाँ फुली मैकेनाइज है मशीनों के द्वारा, है ना, तो उसमें कैसी बेंच बनाना है, तो वहाँ पे बेंच की हाइट लोडिंग मशीन के बूम की ऊंचाई से अधिक नहीं होगी। मतलब जैसे देखो ये बेंच है, यहाँ मशीन है, ये, ये इसका बूम है, तो ये जो बेंच की ऊंचाई है तो बूम की हाइट से ज़्यादा नहीं होगी, बूम की ऊंचाई से ज़्यादा नहीं होगी। नहीं तो अगर बूम की ऊंचाई से ज़्यादा कर देंगे तो इसको काटने में दिक्कत होगी, है ना, काटने में या फिर मटेरियल वो करने में, निकालने में। अगर इसकी बूम की ऊंचाई से इसकी ऊंचाई ज़्यादा कर देंगे तो बूम की ऊंचाई के हरदम बराबर करना है, ठीक है। पहला, बेंच का horizontal gradient not more than 60 degree. Fully mechanise case में बेंच का हॉरिजॉन्टल ग्रेडियंट कितना रखना है, तो 60 डिग्री से ज़्यादा नहीं रखना है, not more than 60 degree, ठीक, दो एमसीक्यू।
ठीक है, बूम के ऊंचाई के बराबर और हॉरिजॉन्टल ग्रेडियंट कितना, 60 degree, mechanise open cast mine में, ठीक है, कौन से में, मैकेनाइज opencast mine में बेंच की कंडीशन। यदि बेंच में डंपर चलते हैं तो बेंच की चौड़ाई डंपर की चौड़ाई के तीन गुना से कम नहीं होंगे। यदि बेंच में डंपर चलते हैं तो पूछे कि डंपर की चौड़ाई बेंच की चौड़ाई से कितना कम नहीं होगा, तो बेंच की चौड़ाई से तीन गुने से कम नहीं होगा, ठीक है। अगर डंपर नहीं चलते हैं तो जो सबसे बड़ी मशीन की चौड़ाई, अगर डंपर नहीं चलते हैं तो सबसे बड़ी मशीन की चौड़ाई के दो मीटर जोड़ने पर चौड़ाई आती है तो बेंच की चौड़ाई उससे कम नहीं होगी, ठीक है। तो अगर डंपर नहीं चल रहे जो सबसे बड़ी मशीन रहेगी तो उसमें दो मीटर जोड़ने पे जो चौड़ाई आएगी, है ना, उससे कम नहीं रखेंगे। कितने मीटर, दो मीटर जोड़ने पर दो चौड़ाई आएगी, उससे कम नहीं रखेंगे, ठीक, ये हो गया। फिर opencast mine में डंप यार्ड के लिए क्या कानूनी प्रावधान है? डंप यार्ड मतलब क्या होता है, जहाँ पे डंपर्स के माध्यम से मटेरियल को गिराया जाता है ना या रखा जाता है, उसको क्या कहते हैं, डंप यार्ड। इसके लिए क्या कंडीशन opencast mine में, डंप की हाइट 30 मीटर से अधिक नहीं होगी, मतलब जो मटेरियल डंप कर रहे हैं जैसे ओवर ओवर बर्डन हो गया, उसकी हाइट 30 मीटर से ज़्यादा नहीं होगी। कितने मीटर से ज़्यादा नहीं होगी, 30 मीटर ज़्यादा नहीं होगी। यदि ओबी की ऊंचाई 30 मीटर से ज़्यादा रखी जाती है, अगर 30 मीटर से ज़्यादा रखना है तो बेंच का स्लोप एंगल 37.5 डिग्री होगा। पूछेगा बेंच का स्लोप एंगल 37.5 डिग्री कब होगा, तो जब बेंच की ऊंचाई 30 मीटर से ज़्यादा रखनी, ठीक है, या 30 बेंच की ऊंचाई 30 मीटर से ज़्यादा रखनी है तो स्लोप एंगल कितना लेना है, तो 37.5 डिग्री। बर्म की ऊंचाई कम से कम एक मीटर या डंपर के टायर की ऊंचाई के बराबर होगा। बर्म की बर्म की ऊंचाई कम से कम एक मीटर या डंपर के टायर की ऊंचाई के बराबर होना चाहिए, ठीक है। बर्म क्या होता है, बर्म सेफ्टी के लिए बनाते हैं, जैसे ये है बेंच, तो ये ये रोड है, ये डंपर तो जो यहाँ पे बर्म बना देते हैं, ठीक है, जो डंपर अपना गिरे ना, है ना, से पीछे जाए ना, गिरे ना, यूँ पीछे गिरे ना, इसके लिए क्या बनाते हैं, बर्म। पूछेगा बर्म की कम से कम ए, <clears throat> कितनी ऊंचाई रखना है, तो बर्म की वन मीटर, ठीक है, या तो दूसरा ऑप्शन आएगा तो टायर के टायर की ऊंचाई के बराबर रखना है, ठीक है, जो भी ये टायर रहेगा ये, तो इसके ऊंचाई के बराबर रखना है बर्म, ठीक है, दो एमसीक्यू। उसके बाद opencast में haul road के क्या नियम है? Haul road, haul road क्या होता है? opencast mine में वह रोड जिस पर डंपर एवं अन्य एच ई एम एम चलते हैं उसे हॉल रोड कहते हैं। एच ई एम एम मतलब हैवी अर्थ मूविंग मशीन, ठीक है। opencast mine में जहाँ डंपर चलता है और जहाँ दूसरी अन्य मशीनें चलती है हैवी अर्थ मूविंग मशीन, उसे क्या कहते हैं? Haul road. अब हॉल रोड बनाने के लिए क्या क्या प्रावधान है? अगर संभव हो तो डंपर को आने जाने के लिए दो हॉल रोड बनाएंगे। अगर संभव हो तो कितने हॉल रोड बनाना है? दो रास्ते बनाना है। यदि संभव ना हो, अगर दो रास्ते बनाना संभव ना हो तो हॉल रोड की डंपर की चौड़ाई का कम से कम तीन गुना होना चाहिए। अगर दो रास्ते बनाना संभव नहीं है तो होल रोड की डंपर की चौड़ाई का कम से कम तीन गुना हो। कितने गुना होना चाहिए? तो तीन गुना होना चाहिए। पूछेगा कितने गुना होना चाहिए? तो तीन गुना होना चाहिए, डंपर की चौड़ाई का तीन गुना होना चाहिए, ठीक है। अगर दो रास्ते नहीं बन रहे हैं, ऐसा हो, ऐसा होल रोड बनाया जाएगा कि ड्राइवर को टर्निंग तीस मीटर पहले दिख जाए। मतलब जैसे ये होल रोड है और ये टर्न है, तो ड्राइवर को टर्न कितने मीटर दिख, पहले दिख जाएगा? तो तीस मीटर पहले टर्न दिख जाए, ठीक है। ऐसा होल रोड बनाना है। पूछे कि टर्न कितने मीटर दिख जाए, ऐसा होल रोड बनाना तो तीस मीटर पहले टर्न दिख जाए, ठीक। ये हो गया। फिर होल रोड ग्रेडियंट, हाँ सबसे जरूरी, होल रोड का ग्रेडियंट कितना रखना है? तो one in sixty. Haul road gradient कितना? One in sixty. जिस रोड में डंपर को नीचे गिरने की संभावना हो वहाँ पर रोड को रोड के किनारे एक मीटर ऊंचाई का पैरापिट दीवार बनाई जाएगी। पूछेगा पैरापिट दीवार कितने मीटर ऊंचाई का बनाना है? तो पैरापिट दीवार एक मीटर ऊंचाई का बनाना है। अब देखते हैं स्ट्रिपिंग रेशियो। स्ट्रिपिंग रेशियो क्या होता है? एक टन कोयला निकालने पर जितना क्यूबिक मीटर ओवरबर्डन हटाया जाता है उसे स्ट्रिपिंग रेशियो कहते हैं। इसे एक टन कोयला निकालना है तो उसके लिए जितने क्यूबिक मीटर अपन को, मतलब जितना ओवरबर्डन हटाएँगे एक टन कोयला निकालने के लिए, अभी समझ जितना ओवरबर्डन हटाएँगे उसे क्या कहते हैं? स्ट्रिपिंग रेशियो, ठीक है। ओवरबर्डन को कहाँ मेजर करते हैं? तो आए क्वेश्चन तो कहाँ मेजर करते हैं? क्यूबिक मीटर में, एमसीक्यू, ओवरबर्डन को क्यूबिक मीटर में, ठीक है। जैसे देखो, जैसे कि और सबका अलग अलग होता है स्ट्रिपिंग रेशियो, है ना, सब मशीनों का। जैसे एग्जांपल है, जैसे एक टन निकालने के लिए चार क्यूबिक मीटर ओवरबर्डन हटाना पड़े, ठीक है, एक टन कोयला निकालने के लिए कितना? चार क्यूबिक मीटर ओवरबर्डन हटाना पड़े, तो इसका स्ट्रिपिंग रेशियो क्या होगा? वन रेशियो फोर होगा, ठीक। और ओवरबर्डन को कहाँ मेजर करते हैं? तो ओवरबर्डन को क्यूबिक मीटर में मेजर करते हैं, ठीक, ये हो गया। आगे अब सबका स्ट्रिपिंग रेशियो अलग अलग होता है। जैसे देखो मैनुअल क्वारी, मैनुअल क्वारी मतलब जहाँ आदमियों द्वारा कोयला निकाला जाता है ना, जहाँ छोटी छोटी माइन है, तो वहाँ कितना होगा? वन रिच टू वन, मतलब एक टन कोयला निकालने के लिए कितने क्यूबिक मीटर बर्ड ओवर हटाना, तो एक। जहाँ पे आंशिक मशीन मतलब छोटी मशीन चलती है वहाँ कितना एक टन निकालने के लिए दो क्यूबिक मीटर। सोबल डंपर जहाँ पे चलता है वहाँ पे एक टन निकालने के लिए, सोबल डंपर जहाँ पे चलता है वहाँ पे एक टन निकालने के लिए कितना क्यूबिक मीटर निकालना है? चार से छः। ड्रेग लाइन जहाँ पे चलती है वहाँ पे कितना एक टन निकालने के लिए सात से दस। पूछेगा सब एमसी। बकेट व्हील एक्सकेवेटर जहाँ चलता है वहाँ एक टन निकालने के लिए दो से चार क्यूबिक मीटर ओवरबर्डन हटाना है, ठीक। ये हो गया आज की क्लास। अब कुछ मशीनें रह गई हैं उसको कल देखते हैं।